ओके हेलो स्टूडेंट्स तो आज का हम लोग का टॉपिक है Astable Multivibrator का। इसका हम लोगों ने पहले वर्किंग देख लिया है बेसिक फ़ंक्शंस कैसे काम करता है ये। हम लोग थोड़ा सा इसको डीप में स्टडी करेंगे और जो इसके voltages और करंट्स वेव फॉर्म रहते हैं, ये ये कैसे आते हैं उसको हम लोग थोड़ा डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले देखिए थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं कि क्या है। ये हमारा Astable Multivibrator है। ये Astable Multivibrator में दो ट्रांजिस्टर हैं Q1 और Q2, ठीक है। यहाँ का Q1 का जो बेस वोल्टेज है वी बी वन है, Q2 का जो बेस वोल्टेज है वो है वी बी टू। उसी टाइप से Q1 का जो कलेक्टर वोल्टेज है वी सी वन है और Q2 का जो कलेक्टर वोल्टेज है वो है वी सी टू। क्लियर। अब यहाँ पे यहाँ पे दो स्टेबल स्टेट हो, दो क्वासी स्टेबल स्टेट हो सकते हैं इस ट्रांजिस्टर के। पहला हो सकता है Q1 ऑफ रहेगा, Q2 on रहेगा। दूसरा रहेगा Q1 on हो जाएगा और Q2 of हो जाएगा, और ये अल्टरनेट फैशन में ऑन ऑफ ऑन ऑफ होते रहेगा। तो इसके क्या क्या voltages रहेंगे, क्या वैल्यूज़ रहेंगी, कैसे ऑन ऑफ होता है, उसको हम लोग देखते हैं। सबसे पहले हम लोग लेते हैं केस वन। जैसे ही हम लोग ट्रांजिस्टर को ऑन करते हैं इस मल्टीवाइब्रेटर को, तो हम लोग ये मान के चलते हैं कि जो हमारा Q1 transistor वो ऑफ कंडीशन में है, यानी कि कट ऑफ में है, और Q2 transistor जो है वो ऑन कंडीशन में है। तो ये स्टेट नंबर वन हो गया हमारा, Q1 off Q2 on. इस कंडीशन के लिए सर्किट यहाँ पर बना हुआ है, देख सकते हो। Q1 ऑफ है तो मैंने उसको ओपन सर्किट कर दिया है, Q2 on है तो उसको एज इट इज़ रखा हुआ है, मतलब ये अभी सैचुरेशन मोड में काम कर रहा है Q2, ठीक। यहाँ पे capacitor C2 C1 अभी इनिशियली कोई चार्ज नहीं इसके क्रॉस मान लेते हैं। Time t equal to zero पे मैंने इसको ऑन किया हुआ है इस ट्रांजिस्टर को, ठीक। अब देखते हैं जब Q1 cut off रहेगा, पहला ट्रांजिस्टर कट ऑफ रहेगा, तो जो वी बी वन इसका जो बेस वोल्टेज है उसकी वैल्यू रहेगी इतनी, V B E sat minus I two R two, sorry I I two R C. I two क्या है, यहाँ से फ्लो होने वाला करंट आई टू है, इस आर सी क्रॉस रेजिस्टेंस के क्रॉस ट्रांजिस्टर टू का जो कलेक्टर रेजिस्टेंस है उसके क्रॉस जो करंट फ्लो हो रहा है उसको मैं बोल रहा हूँ आई टू, और इसके क्रॉस जो ड्रॉप हो रहा है I two into R C, वो ड्रॉप है आई टू आर सी। तो वी बी वन इस बेस वोल्टेज का जो ट्रांजिस्टर वन का जो बेस वोल्टेज है वो है अभी V B sat minus I two R C. Let say I two R C की जो वैल्यू है वो फोर पॉइंट एट वोल्ट है, तो इसकी टोटल वैल्यू हो जाएगी वी बी सेट की वैल्यू लेट से हमने माना है वन वोल्ट, कुछ न्यूमेरिकल वैल्यू हमने मान लिया है। वी बी सेट की वैल्यू है one volt, V C two यानी वी सी सेट की वैल्यू है जीरो पॉइंट टू, ठीक है। उस हिसाब से इसकी वैल्यू है फोर पॉइंट एट वोल्ट मान लेते हैं आई टू आर सी की, तो V B E sat minus four point eight volt इसकी वैल्यू कुछ minus three point eight volt आएगी, मतलब निगेटिव वैल्यू रहेगी। तो अभी का कंडीशन क्या है, टाइम इक्वल टू जीरो पे वी बी वन जो है एक निगेटिव वोल्टेज पे है जिसकी वैल्यू है V B sat minus I two R C, मतलब जो हमारा वी बी वन है वो निगेटिव वोल्टेज पे है और ट्रांजिस्टर वन जो है वो कट ऑफ कंडीशन में है।
Since transistor one cut off में है तो I one यहाँ से कोई करंट फ्लो नहीं होगा, I one की वैल्यू रहेगी जीरो, ठीक है, I one is equal to रहेगा जीरो। आई सी वन यहाँ से कलेक्टर के क्रॉस कोई करंट फ्लो नहीं होगा, आई बी वन यहाँ से भी कोई करंट फ्लो नहीं होगा बेस से, तो आई बी वन और आई सी वन की वैल्यू भी जीरो रहेगी। यहाँ पे जो वोल्टेज है वी सी वन उसकी वैल्यू रहेगी वी सी सी, ठीक है, केस वन में वी सी वन की वैल्यू रहेगी V C C, let say V C C is equal to five volt है, तो वी सी वन की वैल्यू रहेगी फाइव वोल्ट। और दूसरा ट्रांजिस्टर में आते हैं क्यू टू, तो ट्रांजिस्टर टू का जो बेस वोल्टेज रहेगा वी बी टू वो रहेगा हमारे वी बी सेट पे, क्योंकि दूसरा ट्रांजिस्टर सैचुरेशन मोड में है तो वी बी टू की वैल्यू रहेगी वी बी सेट मतलब वन वोल्ट। इसका जो कलेक्टर वोल्टेज रहेगा वी सी टू वो रहेगा V C E sat, V C E sat की वैल्यू मैंने माना जीरो पॉइंट टू वोल्ट, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए ये वेव फॉर्म हमने बनाया हुआ है। टी इक्वल टू जीरो पे जो हमारा वी सी टू है वी सी सेट पे है, जो हमारा वी बी टू है वो वी बी सेट पे अप्रॉक्सीमेटली, ठीक है, और जो हमारा वी सी वन है वो टाइम इक्वल टू जीरो पे वी सी सी पे है, और जो हमारा वी बी वन है पहला ट्रांजिस्टर का बेस वोल्टेज this voltage वो हमारा किसमें अभी ये एक निगेटिव वोल्टेज पे है, और इसकी वैल्यू अप्रॉक्सीमेटली कितनी है V B E sat minus I two R C, that is negative voltage, ठीक है, तो ये अभी निगेटिव वोल्टेज पे है। अब क्या होगा, ये सब voltages हमको मिल गए। Time t greater than zero पे देखते हैं क्या होता है। Time t equal to zero पे मैंने ट्रांजिस्टर ऑन किया, जैसे ही ट्रांजिस्टर ऑन किया, ट्रांजिस्टर जो मल्टीवाइब्रेटर ऑन किया, मल्टीवाइब्रेटर को ऑन करते ही क्यू वन जो है ऑफ हो गया, क्यू टू जो है ऑन हो गया। ऑन ऑफ करते ही ये ये सब voltages उसके उसके जो टर्मिनल्स थे उस पर आ गए, ठीक है। वी सी टू की voltages ये आ गया, वी बी टू का वोल्टेज वी बी सेट आ गया, वी बी वन का वोल्टेज इतना आ गया, कोई निगेटिव वोल्टेज, और करेंट्स भी इतने आ गए। अब हम लोग देखते हैं आगे का प्रोसेस क्या होता है। ट्रांजिस्टर ऑन करने का जस्ट बाद का केस है ये, ठीक है, just T equal to zero से थोड़ा सा बाद, मतलब टी जीरो प्लस का केस है ये। अब थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं, time t greater than zero पे और टाइम जैसे लैप्स होता है, तो यहाँ से देखते हैं, यहाँ से एक करंट फ्लो करता है I R to, दिख रहा है, this current will flow from there to this, और यही करंट बनता है हमारा आई बी टू। ये करंट हो जाता है वी सी सी से are to होते हुए बेस में जाता है, ये करंट हो जाता है हमारा आई बी टू। तो आई बी टू की वैल्यू होगी V C C minus V B two divide by R two, ठीक है, V C C minus V B two divide by R two, ये करंट हमारा आई बी टू होगा। दूसरा ये देखते हैं आई टू, आई टू की वैल्यू कितनी रहेगी, V C C minus V C two, this voltage minus this voltage divide by R C, ये हमारा हो जाएगा इस आई टू का वैल्यू, ठीक है। तो ये दो करंट हमको ऐसे मिल जाएगा। अब यहाँ पे एक देखते हैं तीसरा करंट जो आर वन के क्रॉस फ्लो हो रहा है, तो वी सी सी से करंट आएगा I R one, ये जो करंट है ये करंट यहाँ पे आएगा। इसके पास दो जंक्शन है, एक इधर जाने का रास्ता है, एक इधर जाने का। सिंस इधर तो ओपन सर्किट है तो यहाँ से कोई भी करंट फ्लो नहीं करेगा। ये पूरा का पूरा I R one current कहाँ से जाएगा, इस कैपेसिटर से होते हुए, और कैपेसिटर से होते हुए यह जाएगा इधर, क्योंकि ट्रांजिस्टर अभी सैचुरेशन में मतलब शॉर्ट सर्किट कंडीशन पे है। तो ये करंट यहाँ से आएगा वी सी सी से आर वन, आर वन से कैपेसिटर, कैपेसिटर से ट्रांजिस्टर, मतलब ये जो कैपेसिटर सी वन को क्या करेगा, चार्ज करेगा। अब हमारा कैपेसिटर सी वन जो है चार्ज हो रहा है।
अब देखिए कैपेसिटर चार्ज हो रहा है तो यहाँ का वोल्टेज बढ़ेगा कैपेसिटर का एक्सपोनेंशियली, और यहाँ का वोल्टेज बढ़ेगा तो इस पॉइंट का वोल्टेज भी बढ़ेगा, और ये पॉइंट क्या पॉइंट है, वी बी वन है, मतलब वी बी वन का वोल्टेज भी एक्सपोनेंशियली बढ़ेगा। तो यहाँ से देखते हैं वेव फॉर्म से, ये वी बी वन अभी निगेटिव वोल्टेज पे था, ठीक है, ये रहा निगेटिव वोल्टेज पे वी बी वन है, और यहाँ से ये वोल्टेज एक्सपोनेंशियली बढ़ते जा रहा है धीरे धीरे, जैसे जैसे कैपेसिटर चार्ज होते जाएगा वी बी वन का जो वोल्टेज है वो भी बढ़ता जाएगा, ठीक है। फिर एक पर्टिकुलर कंडीशन ऐसा आएगा कि जो हमारा वी बी वन है, एक पर्टिकुलर कंडीशन ऐसा आ जाएगा, वी बी वन बढ़ रहा है धीरे धीरे, निगेटिव से पॉजिटिव गया, ठीक है, वी बी वन बढ़ते जा रहा है बढ़ते जा रहा है, एक पर्टिकुलर कंडीशन we gamma को क्रॉस करेगा। वी बी गामा क्या है, एक कठिन वोल्टेज है, ठीक है, तो we gamma को क्रॉस करेगा, कठिन वोल्टेज तक पहुंच जाएगा बढ़ते बढ़ते। जैसे ही मेरा वी बी टू या V B one actually this voltage, ठीक है, ये वाला जो वोल्टेज है ये बढ़ रहा है लगातार, और बढ़ते बढ़ते कहाँ तक पहुँच गया, एक कठिन वोल्टेज तक पहुँच गया। जैसे ही ये कठिन वोल्टेज को क्रॉस करेगा ये वोल्टेज, ट्रांजिस्टर नंबर वन जो कि ऑफ था वो हो जाएगा ऑन, और ट्रांजिस्टर नंबर टू जो कि ऑफ ऑन था वो हो जाएगा ऑफ, ठीक है। तो होता क्या है, जैसे ही मेरा ये V B one V gamma को क्रॉस करता है, कटिन को क्रॉस करता है, तो ये वाला ट्रांजिस्टर क्यू वन वो कंडक्ट करना चालू कर देता है। जैसे ही कंडक्ट करना चालू करता है, रीजनरेटिव एक्शन होता है इसमें। रीजनरेटिव एक्शन क्या होता है, <clears throat> जैसे ही कि वी बी वन बढ़ा, वी बी वन की वैल्यू बढ़ी, ये ट्रांजिस्टर कंडक्ट करना चालू किया, तो यहाँ का करंट बढ़ेगा, यहाँ का करंट बढ़ेगा तो यहाँ का करंट बढ़ेगा, I C one, I C one बढ़ेगा तो वी सी वन कम होगा, वी सी वन कम होगा तो वी बी टू कम होगा, वी बी टू कम होगा तो आई बी टू कम होगा, आई बी टू कम होगा तो यहाँ से करंट जो है आई सी टू कम होगा। ये लगातार चलते रहता वाला प्रोसेस है, ठीक है। इसके थ्रू इसको बोलते हैं हम लोग रीजनरेटिव एक्शन। तो जैसे ही यहाँ पे V B one cut in voltage को क्रॉस करेगा बढ़ते बढ़ते, यहाँ पे ये वाला ट्रांजिस्टर नंबर वन ऑन हो जाएगा और ट्रांजिस्टर नंबर टू ऑफ हो जाएगा, ठीक है। तो at time t equal to T one पे, time t equal to zero पे ये क्या था, ऑफ था, ये क्या था, ऑन था। Time t equal to T one पे ट्रांजिस्टर नंबर वन ऑन हो गया, ट्रांजिस्टर नंबर टू ऑफ हो गया। देखिए time equal to T one पे ट्रांजिस्टर नंबर वन जो है वो हमारा ऑन हो जाता है, ठीक है। This is time t equal to T one, यहाँ पे ट्रांजिस्टर नंबर वन ऑन हो जाता है, ये we gamma को पहुँचता है, और ट्रांजिस्टर नंबर टू यहाँ पे ऑफ हो जाता है, ठीक है। अब यहाँ पे क्या होगा फिर, तो ये हो जाएगा हमारा case number two. Case number two कब होगा, जब हमारा V V one V gamma को क्रॉस करेगा तो पहला ट्रांजिस्टर होगा ऑन, दूसरा ट्रांजिस्टर हो जाएगा ऑफ। अब जस्ट स्विचिंग होगा उसी टाइम पे देखते हैं कि वोल्टेज का कंडीशन क्या क्या होगा। जैसे ही वी बी वी गामा को क्रॉस करेगा, मतलब time t equal to T one के थोड़े देर बाद, just second T one plus पे, time t equal to T one plus पे जस्ट स्विचिंग हुआ उसके बाद का वोल्टेज। तो देखिए क्या होगा, जैसे ही ये वाला ट्रांजिस्टर ऑन होगा यहाँ पे, यहाँ से ये ट्रांजिस्टर ऑन हुआ तो मतलब ये शॉर्ट हो गया, सेचुरेशन में आ गया या ऑनलाइन आ गया। तो यहाँ पर से पहले कोई करंट फ्लो नहीं कर रहा था, I one की वैल्यू जीरो थी इससे पहले केस में, ठीक है। ये देखिए, ये पहला ट्रांजिस्टर ऑफ था, ये केस नंबर वन था, case number one transistor off था, तो यहाँ से कोई करंट फ्लो नहीं हो रहा था, I one zero था। लेकिन अब केस नंबर टू क्या हो गया है, ये ट्रांजिस्टर ऑन हो गया है। ऑन होते ही यहाँ से एक करंट फ्लो करना चालू करेगा I one, और जैसे ही यहाँ पे I one current flow करेगा, इस रेजिस्टेंस के क्रॉस एक ड्रॉप क्रिएट होगा, एक वोल्टेज ड्रॉप आएगा, ठीक है। और ये वी सी वन की वैल्यू जस्ट इसके स्विच ऑन होने से पहले, इस ट्रांजिस्टर के स्विच ऑन होने से पहले इस वी सी वन की वैल्यू कितनी थी, वी सी सी। इस वी सी वन की वैल्यू कितनी थी, वी सी सी, मतलब पाँच वोल्ट थी, ठीक है। ये दिख रहा है, जस्ट इस ट्रांजिस्टर के ऑन होने से पहले इस वी सी वन की वैल्यू वी सी सी पे थी। जैसे ही ये ट्रांजिस्टर ऑन होगा, जैसे ही हमारा ये ट्रांजिस्टर ऑन होता है क्यू वन, यहाँ से करंट फ्लो करना चालू करता है, यहाँ पे वोल्टेज ड्रॉप आ जाता है। अब ये वी सी वन की वैल्यू कितनी हो जाएगी, इस वी सी वन की वैल्यू हो जाएगी V C C minus I one R C, दिख रहा है यहाँ पे V C C minus I one R C is equal to V C one हो जाएगा। यहाँ पे आप के वी लगाओ इस पाथ पे, यहाँ पे ऐसा, तो आपको वी सी वन मिल जाएगा कितना, V C C minus I one R C. Let say I one R C की वैल्यू फोर पॉइंट एट वोल्ट है, तो वी सी वन कितना था, फाइव वोल्ट पे पहले, इस ट्रांजिस्टर के ऑन होने से पहले कितने में था, वी सी सी मतलब फाइव वोल्ट पे था। इसकी वैल्यू कितनी है, I one R C की वैल्यू जो यहाँ पे वोल्टेज क्रिएट हो रहा है आर सी के क्रॉस फोर पॉइंट एट, तो वी सी वन की वैल्यू कितनी हो जाएगी, five minus four point eight, मतलब फोर पॉइंट एट वोल्ट का ड्रॉप आ गया, यानी कि I one R C voltage का यहाँ पे ड्रॉप आया है। ये चीज़ समझने का है, जैसे ही यहाँ पे करंट ये ट्रांजिस्टर ऑन होता है, ये वी सी के वन का वैल्यू एकदम से कम हो जाता है, ठीक है, पाँच वोल्ट से सीधा चले जाता है जीरो पॉइंट टू वोल्ट पे, मतलब ये वी सी सेट पे चला जाता है। जैसे ही ट्रांजिस्टर ऑन होगा सेचुरेशन में चला जाएगा ट्रांजिस्टर, तो ये वी सी वन आपका वी सी सी से निकल के कहाँ जाएगा, वी सी सेट पे, ठीक है। तो ये ट्रांजिस्टर तुरंत चले जाता है वी सी सेट पे, यानी कि वी सी वन की वैल्यू इस पॉइंट पे देखो वी सी सी से सीधा जाती है वी सी सेट पे, मतलब इसकी वैल्यू बहुत ज़्यादा कम हो जाती है, अचानक से इसमें ड्रॉप आ जाता है। और ड्रॉप की वैल्यू कितनी रहती है, I one R C, let say four point eight volt हमने लिया I one R C की वैल्यू, इतना वोल्टेज का ड्रॉप इस पर्टिकुलर पॉइंट पे आता है और वो एकदम इंस्टेंटेनियस आता है, जैसे ही ट्रांजिस्टर ऑन हुआ उसी टाइम आता है। तो देखो जब ट्रांजिस्टर ऑफ था time T equal to T one से जस्ट पहले इसकी वैल्यू वी सी थी, एकदम से अचानक से ड्रॉप होता है तुरंत ही बिना किसी टाइम मतलब सेकंड्स में, और यहाँ पे ये वैल्यू वी सी सेट पे पहुँच जाती है। सिंस ये ड्रॉप बहुत इंस्टेंटेनियस होता है तो ये कैपेसिटर रिएक्ट नहीं कर पाता, क्योंकि कैपेसिटर इंस्टेंटेनियस वोल्टेज चेंज को रिएक्ट नहीं करता है, ये कैपेसिटर बिल्कुल इसको भी रिएक्ट नहीं करता। तो जितना वोल्टेज ड्रॉप यहाँ पे आता है ये सिंस डायरेक्टली कनेक्टेड रहता है हमारे वी बी टू से, ठीक है, डायरेक्टली ये कनेक्टेड है वी बी टू से, तो जितना वोल्टेज ड्रॉप यहाँ पे आता है उतना अमाउंट का वोल्टेज ड्रॉप यहाँ पर भी आ जाता है। तो यहाँ पे कितना वोल्टेज ड्रॉप आया, I one R C amount का वोल्टेज ड्रॉप आया, उतना ही अमाउंट का वोल्टेज ड्रॉप यहाँ पे भी आ जाता है। तो इस ट्रांजिस्टर के ऑन होने से पहले ये ट्रांजिस्टर ऑफ था और ये ट्रांजिस्टर ऑन था, इसकी वैल्यू वी बी सेट थी, ठीक है। इस वाले जो ट्रांजिस्टर की वैल्यू थी वी बी टू की, तो वी बी टू की वैल्यू देखिए इस ट्रांजिस्टर वी बी सेट पे थी, मतलब ये वाला वोल्टेज किसमें था, वी बी सेट पे था। Time T equal to T one पे ये ट्रांजिस्टर जो है ऑन हो गया और ये ट्रांजिस्टर जो है ऑफ हो गया, तो इसकी वैल्यू वी बी सेट से निकल के कम होके कितनी आ जाएगी, V B sat minus I one R C. जितना वोल्टेज का ड्रॉप यहाँ पर आएगा इस वी सी वन पे, उतना ही वोल्टेज का ड्रॉप इस पर्टिकुलर पॉइंट पे भी आएगा। तो अगर यहाँ का वोल्टेज 4.8 वोल्ट से कम हुआ तो यहाँ का वोल्टेज भी 4.8 वोल्ट से कम हो जाएगा। इसका value time T equal to T one से जस्ट पहले था वी बी सेट, यानी कि 1 वोल्ट। अब अचानक से इसमें 4.8 का ड्रॉप आ जाता है तो इसमें आ जाएगा 1 माइनस फोर पॉइंट एट, मतलब ये वोल्टेज कहाँ चला जाएगा, निगेटिव वोल्टेज पे। तो वी बी टू, तो ट्रांजिस्टर टू का जो बेस वोल्टेज है वो अभी तक किसमें था, वी बी सेट पे था। जैसे ही यहाँ पे स्विच हुआ, ये ट्रांजिस्टर कट इन वोल्टेज को क्रॉस किया time T equal to T one पे, मेरा V C one V C C से कहाँ गिर गया, वी सी सेट पे। और जो ट्रांजिस्टर टू का जो बेस वोल्टेज था वो वी बी सेट से कहाँ ड्रॉप हो गया, सीधा V B sat minus I one R C, यानी कि लगभग लगभग minus three point eight volt, मतलब कि निगेटिव वोल्टेज पे चला गया। तो ठीक है, तो at time T equal to T one पे क्या कंडीशन हो गया, जो हमारा V B V C one है वो वी सी सेट पे चला गया, ठीक है, वी सी वन जो है वी सी सेट पे चला गया, वी बी टू जो है वो इस वोल्टेज पे चला गया, कोई निगेटिव वोल्टेज, मतलब ये निगेटिव हुआ तो ट्रांजिस्टर क्या हो जाएगा मेरा, कट ऑफ। अब देखो क्या होता है, जैसे ही ट्रांजिस्टर कट ऑफ हुआ, ये ट्रांजिस्टर कट ऑफ हुआ, यहाँ का जो वोल्टेज है वी सी टू का, वो वोल्टेज सडनली कहाँ पहुँच जाएगा, बढ़ेगा वी सी सी की तरफ। तो अचानक से ये ट्रांजिस्टर कट ऑफ होता है, तुरंत ही इसका वोल्टेज ड्रॉप हो जाता है सडनली, क्योंकि ये ट्रांजिस्टर ऑन हो गया। इस ट्रांजिस्टर के ऑन होने के कारण यहाँ पे करंट फ्लो करना चालू कर गया, ये करंट फ्लो करने के कारण यहाँ पे ड्रॉप क्रिएट हुआ आरसी के क्रॉस, और उस ड्रॉप के कारण यहाँ पर वोल्टेज ड्रॉप था जो वी सी वन का वो गिर गया, और यहाँ का वोल्टेज भी एकदम से गिर गया वी बी टू का, जिसके कारण ये ट्रांजिस्टर तुरंत किस में चला गया, कट ऑफ में। इसके कट ऑफ में जाने के कारण ये जो वी सी टू है ये पहले किसमें था, वी सी ई सेट पे था। इस ट्रांजिस्टर के कट ऑफ में जाने से पहले इसका वोल्टेज था V C E sat zero point two volt. एकदम से ट्रांजिस्टर कट ऑफ में गया, कट ऑफ में जाने के कारण इसका वोल्टेज बढ़ जाएगा बहुत तेज़ी से। जब ये वोल्टेज बढ़ेगा तो ये पूरा का पूरा वोल्टेज यहाँ पे भी रिफ्लेक्ट होगा, क्योंकि एकदम से बढ़ेगा ये वोल्टेज, यहाँ का वोल्टेज यहाँ पे रिफ्लेक्ट होगा वी बी वन पे। तो वी बी वन का वोल्टेज ये बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा, जितना वी बी सेट होना चाहिए था वन वोल्ट, वन वोल्ट से भी आगे निकल जाएगा इसका वोल्टेज। लेट से V C two two volt हो गया एकदम से, जीरो पॉइंट टू से कहाँ चला गया, टू वोल्ट। तो ये टू वोल्ट यहाँ पर भी आ जाएगा तुरंत उतना वोल्टेज। तो ये कितने था, ठीक है, तो वी बी वन एकदम से निकल कर आ जाएगा टू वोल्ट में, इसकी वैल्यू बढ़ जाएगी। तो यहाँ पे कुछ सेकंड्स के लिए देखिए, जैसे ही हम लोग का स्विचिंग होता है वी गामा में जाता है, यहाँ पे ये टोटल वोल्टेज बहुत ज़्यादा हो जाता है। जो ट्रांजिस्टर वन का बेस वोल्टेज है वो वी बी सेट से भी आगे निकल जाता है।
ठीक है, इसको बोलते हैं ओवरशूट। ये जो आया हुआ है उसको बोलते हैं ओवरशूट। और ये ओवरशूट क्यों आता है? क्योंकि सब चीज़ एकदम सडनली होता है, बहुत ही फास्ट होता है, इसलिए यहाँ पे ओवरशूट आता है। और ये ओवरशूट जो रहता है वो कुछ सेकंड्स के लिए रहता है, फिर वापस नॉर्मल कंडीशन में पहुँच जाता है अपना वी बी सेट पे। ठीक है, तो ट्रांजिस्टर जैसे ही मेरा ट्रांजिस्टर नंबर वन का वोल्टेज वी बी वन पहले किसमें था, निगेटिव वोल्टेज पे था, वो धीरे धीरे क्या होते जा रहा था, बढ़ते जा रहा था, बढ़ते जा रहा था, बढ़ते जा रहा था। एक कंडीशन ऐसी आई कि वो कटिन वोल्टेज में चला गया time T equal to T one पे। जैसे ही time T equal to T one पे कटिन वोल्टेज पे गया ये, ठीक है, उसी टाइम पे ट्रांजिस्टर नंबर वन ऑन हो गया और ट्रांजिस्टर नंबर टू जो है ऑफ हो गया। जैसे ही ट्रांजिस्टर नंबर वन ऑन हुआ, यहाँ का जो वोल्टेज था वी सी वन वो वी सी सी से गिर के V C V C sat पे आ गया, मतलब इसकी वैल्यू गिर गई और ये आ गया वी सी सेट पे। और ट्रांजिस्टर नंबर टू का जो बेस वोल्टेज था, ट्रांजिस्टर नंबर टू का जो बेस वोल्टेज था वो कहाँ पे आ गया, वी बी ई सेट से गिर के आ गया इस नेगेटिव वोल्टेज पे, जिसकी वैल्यू है V B sat minus I one R C. ठीक है, ये रहा V B sat minus I one R C, क्योंकि जितना अमाउंट का ड्रॉप यहाँ पे क्रिएट होगा उतना अमाउंट का ड्रॉप यहाँ पे भी आएगा सेम अमाउंट का। तो यहाँ पे अगर माइनस फोर पॉइंट एट वोल्ट का ड्रॉप आया, यहाँ पे भी माइनस फोर पॉइंट एट यानी कि minus I one R C का ड्रॉप यहाँ पर भी आएगा। तो वी बी का नया वैल्यू निगेटिव चला गया। इसके निगेटिव जाने के कारण ये ट्रांजिस्टर किस में चला गया, तुरंत चला जाता है कट ऑफ में। कट ऑफ में जाने के कारण ये वी सी टू का वैल्यू बढ़ता है, सडनली इंक्रीज होता है। इसके इंक्रीज होने के कारण यहाँ का वैल्यू भी एकदम इंक्रीज हो जाता है, बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। और ये वैल्यू यहाँ का बेस वोल्टेज अपने लेवल से क्रॉस करके इसका मैक्सिमम वोल्टेज कितना हो सकता है, वी बी सेट, बट उससे भी आगे चले जाता है वी बी सेट से। और देखो ये वी बी सेट से भी आगे चला जाता है और यहाँ तक पहुँच जाता है। ये जो स्मॉल अमाउंट का जो ये डिफ्लेक्शन आया है इसको बोलते हैं ओवरशूट। और ये सडनली सब चेंज होता है वोल्टेज, जिसके कारण आता है कुछ देर बाद ये नॉर्मल हो जाता है और अपने वी बी सेट में आ जाता है। अब time T equal to T one पे कंडीशन क्या है, time T equal to T one पे कंडीशन ये है कि ये ट्रांजिस्टर ऑन हो गया है, ये ट्रांजिस्टर जो है ऑफ हो गया है। इस ट्रांजिस्टर का जो बेस वोल्टेज है वो इतना है V B sat minus I one R C. इस ट्रांजिस्टर का जो कलेक्टर वोल्टेज है वी सी वन, उसकी वैल्यू है V C C minus I one R C, यानी कि ये लगभग लगभग वी सी सेट पे है एक्चुअली में। ठीक है, वी सी टू पहुँच गया है वी सी सी पे, और यहाँ का जो बेस वोल्टेज है ट्रांजिस्टर वन का वो है वी बी ई सेट। ठीक है, V B sat plus del something कुछ, या कुछ देर बाद वी बी सेट में आ जाता है। ना अब time T greater than T one, अब time T equal to T पे, टी वन पे तो ये सब वोल्टेज था। Time T greater than T one पे वी बी वन अपने वापस अपने वोल्टेज पे स्थिर हो जाता है, कांस्टेंट हो जाता है वी बी सेट पे। ये ओवरशूट खत्म हो जाता है, कुछ सेकंड्स का रहता है ओवरशूट, और ये वापस अपने वी बी सेट पे आ जाता है। मतलब ट्रांजिस्टर वन मेरा ऑन है, ठीक है, तो ट्रांजिस्टर वन ऑन है तो वी बी वन किस में चला जाएगा, वी बी सेट में। वी सी वन किस में चला जाएगा, यहाँ का जो वोल्टेज होता है वी सी सेट उसमें चला जाएगा। तो V C one V C sat पे चला जाता है और V B one V B sat पे चला जाता है।
वी सी टू ये वाला वोल्टेज वी सी टू ठीक है, this voltage V C two चला जाता है वी सी सी पे, तो ये वोल्टेज वी सी टू चला जाता है हमारे वी सी सी पे। सिंस दूसरा ट्रांजिस्टर ऑफ हो गया है तो आई सी टू और आई बी टू जीरो हो जाता है, और यहाँ का आई टू, यहाँ पे जो करंट फ्लो हो रहा है आई टू वो भी जीरो हो जाता है, इसके क्रॉस कलेक्टर करंट भी जीरो हो जाता है, बेस करंट भी जीरो हो जाता है, ठीक है। अब देखते हैं इसके बाद क्या कंडीशन होती है। ये वोल्टेज अब कहाँ पहुँच गया है, वी बी टू एक निगेटिव वोल्टेज पे पहुँच गया है, ठीक है। अब यहाँ से करंट फ्लो करेगा और ये करंट जाएगा यहाँ पर से आई वी सी सी से यहाँ से आर वन के क्रॉस करंट फ्लो करेगा और ये करंट जाएगा यहाँ के बेस में। तो यहाँ का जो बेस करंट रहेगा आई बी वन, वो ये करंट रहेगा। इसकी वैल्यू कितनी रहेगी, V C C minus V B one divide by R one, V C C minus V B one divide by R one इस करंट की वैल्यू रहेगी, ठीक है। दूसरा करंट देखो यहाँ से are to से, यहाँ से करंट प्रोड्यूस होगा। अब इसके पास दो रास्ते हैं, एक रास्ता है ये, एक रास्ता है ये। तो ये कौन सा रास्ते को फॉलो करेगा, इस रास्ते को, क्योंकि यहाँ पे तो ओपन सर्किट है, यहाँ पे दूसरा नंबर का ट्रांजिस्टर भी ऑफ हो गया है। यहाँ पे ओपन सर्किट होने के कारण ये वाला करंट इधर से फ्लो करेगा और यहाँ से कैपेसिटर से होते हुए ट्रांजिस्टर में जाएगा, because this transistor is on and short circuited. तो यहाँ से करंट निकलेगा, ऐसा जाएगा, इस डायरेक्शन में फ्लो करेगा। सो ये करंट यहाँ से फ्लो करेगा तो ये सी टू जो कैपेसिटर है वो चार्ज होगा। सी टू कैपेसिटर चार्ज होगा तो इसके क्रॉस जो वोल्टेज है बढ़ता जाएगा। ये यहाँ का वोल्टेज बढ़ेगा तो इस पॉइंट का भी वोल्टेज बढ़ेगा, और ये पॉइंट क्या है एक्चुअल में, वी बी टू का वैल्यू है, तो ये वोल्टेज बढ़ेगा मतलब वी बी टू भी बढ़ेगा। तो देखिए इस वेव फॉर्म से यहाँ से हमारा time T equal to T one से आगे वी बी टू का वोल्टेज बढ़ते जाता है। एक कंडीशन ऐसा आएगा कि वी बी टू भी बढ़ते बढ़ते कहाँ पहुँच जाएगा, we gamma कटिन वोल्टेज पे। जैसे ही V B two V gamma को क्रॉस करेगा, this transistor T to वो ऑन हो जाएगा और टी वन ऑफ हो जाएगा। क्या होगा, जो ट्रांजिस्टर नंबर टू है क्यू टू वो हो जाएगा ऑन, ट्रांजिस्टर नंबर वन हो जाएगा ऑफ, ठीक है। तो हम लोग फिर से वापस किस में पहुंच गए, हमारे जो केस नंबर वन था उसमें पहुंच गए। ट्रांजिस्टर नंबर वन हो गया ऑफ, ट्रांजिस्टर नंबर टू हो गया ऑन। अब जैसे ही यहाँ पे ये वाला ट्रांजिस्टर ऑन होगा, ये ट्रांजिस्टर ऑफ होगा time T equal to T two पे, तो क्या होगा, ये ट्रांजिस्टर के ऑन होते ही यहाँ से करंट फ्लो करेगा आई टू, दिख रहा है। जैसे ही ट्रांजिस्टर ऑन होगा ये करंट यहाँ से आई टू अमाउंट का करंट फ्लो करना चालू करेगा। ये वोल्टेज अभी किस में था, time T equal to T two पे, मान लीजिए मेरा जो ये वोल्टेज है time T equal to T two पे, ये वाला जो वी बी टू है वो आपका we gamma तक पहुँचा है। तो टी टू पे तो सेकंड नंबर का ट्रांजिस्टर है ऑन हो गया है और फर्स्ट नंबर का ट्रांजिस्टर ऑफ हो गया है। जस्ट इसके ऑन होने से पहले, अभी ये ट्रांजिस्टर के ऑन होने से पहले ये वाला जो वोल्टेज था वो वी सी सी पे था, ठीक है। और यहाँ का वोल्टेज वी बी वन वो किस में था, वी बी ई सेट पे था।
This voltage was at V B sat, ये वोल्टेज किसमें था, वी सी सी पे। जैसे ही यहाँ पे वोल्टेज ड्रॉप, यहाँ पे एक आई टू करंट फ्लो करता है, आई टू करंट के फ्लो करने के कारण यहाँ पे एक ड्रॉप आता है I two into R C का। आई टू आर सी का ड्रॉप होने के कारण ये वी सी सी की वैल्यू भी में आई टू आर सी का ड्रॉप हो जाता है, तो इसकी वैल्यू कितनी हो जाती है, वी सी टू की value V C C minus I two R C. तो ये वी सी सी से घट के सीधा आ जाता है V C C minus I two R C. Let से आई टू आर सी की वैल्यू है आपकी फोर पॉइंट एट वोल्ट, ठीक है, आई टू आर सी की वैल्यू फोर पॉइंट एट वोल्ट है और वी सी सी की वैल्यू फाइव वोल्ट है। तो वी सी टू की वैल्यू कितनी रहती है, फाइव वोल्ट रहती है पहले। Time T equal to T two पे क्या होता है, this transistor on होता है, ये वाला जो ट्रांजिस्टर है वो ऑन हो जाता है। इसके ऑन होते ही यहाँ पे क्या होता है, करंट फ्लो करना चालू कर देता है I two. I two current flow करता है तो आर सी के क्रॉस एक ड्रॉप होता है जिसकी वैल्यू होती है आई टू आर सी, यानी कि फोर पॉइंट एट वोल्ट। तो वी सी सी से इसका वैल्यू घट के सीधा आ जाता है V C C minus I two R C पे, मतलब इसकी वैल्यू हो जाती है जीरो पॉइंट टू वोल्ट, यानी कि ये वैल्यू सीधा पहुँच जाता है वी सी सेट पे, ठीक है। एकदम से ये वोल्टेज ड्रॉप हो जाता है, पाँच वोल्ट से आ जाता है जीरो पॉइंट टू वोल्ट पे। तो कितने अमाउंट का ड्रॉप आया यहाँ पे, आई टू आर सी। जित अब यहाँ ये वाला जो पॉइंट है इस पॉइंट से कनेक्टेड है, इस ट्रांजिस्टर के ऑफ होने से जस्ट पहले ये ऑन था ये ट्रांजिस्टर, ये ट्रांजिस्टर की वैल्यू थी वी बी वन की वी बी सेट, इस ट्रांजिस्टर की कितनी वैल्यू थी वी बी सेट। जैसे ही ये ट्रांजिस्टर ऑन होता है क्यू टू ट्रांजिस्टर, यहाँ का वोल्टेज ड्रॉप यहाँ पे भी अपीयर हो जाता है। यहाँ पे कितना वोल्टेज ड्रॉप आया, I two R C amount का ड्रॉप आया। ये I two R C amount का ड्रॉप इस पॉइंट पे भी आता है वी बी वन पे, और वी बी वन की वैल्यू हो जाती है अब वी बी ई सेट, ठीक है, V B E sat minus I two R C. V B one की वैल्यू कितनी हो जाती है, V B E sat minus I two R C, मतलब वी बी वन किसमें पहुँच जाता है मेरा, एक नेगेटिव वोल्टेज पे पहुँच जाता है। तो देखो ये वाला पॉइंट इस T equal to T two पे, this point T equal to T two पे मेरा जो वी सी टू है वो वापस किस में आ जाता है, वी सी सेट पे। दिख रहा है, पहले वी सी सी पे रहता था, अभी किसमें आ गया, वी सी सेट पे। Time T equal to T two पे ये जो बेस वोल्टेज था वी बी टू वो we gamma को क्रॉस किया है, मतलब जो दूसरा ट्रांजिस्टर है ट्रांजिस्टर नंबर टू का जो बेस वोल्टेज है, ये ट्रांजिस्टर नंबर टू का जो बेस वोल्टेज है वो बढ़ते बढ़ते किसको क्रॉस किया है, we gamma को क्रॉस किया है। We gamma को क्रॉस करने के कारण यहाँ पे जो ट्रांजिस्टर नंबर टू है ऑन हो गया है, ट्रांजिस्टर नंबर वन ऑफ हो गया है, और उसी पॉइंट पे इसका वोल्टेज हो गया है V B sat V B two का, ठीक है, और V C V B one उसका वोल्टेज हो गया है V B sat minus I two R C, ठीक है, इसकी वैल्यू हो गई है V B two V B sat minus I two R C. और ये वोल्टेज ड्रॉप कैसे आता है, क्योंकि जैसे ही ट्रांजिस्टर ऑन होता है यहाँ पे I two R C amount का वोल्टेज ड्रॉप क्रिएट होता है। ये वोल्टेज ड्रॉप ये वी सी टू के अक्रॉस आता है, वी सी टू पहले वी सी सी पे रहता है, अचानक से उसका वोल्टेज एकदम गिर जाता है। कितने वोल्टेज से गिरता है, I two amount, I two into R C amount से गिरता है। ये जितना वोल्टेज ड्रॉप इस वी सी टू में आता है उतना ही वोल्टेज ड्रॉप इस वी बी वन में भी आता है। वी बी वन किस में रहता है, वी बी सेट में रहता है। वी बी सेट से सीधा आ जाता है V B sat minus I one I two R C.
ठीक है, और इसकी वैल्यू लग, ये लगभग निगेटिव पहुँच जाता है। तो ट्रांजिस्टर वन कट ऑफ में चला जाता है और ट्रांजिस्टर टू मेरा सैचुरेशन में आ जाता है। तो फिर से हम लोग वापस किसमें आ गए, केस वन में। तो देखो ये वाला जो वेव फॉर्म था, दिस वेव फॉर्म, ये वाला पॉइंट फिर से यहाँ पे आ गया। अब ये प्रोसेस फिर से चलेगा आगे और इस टाइप से ये transistor one by one on off on off होते रहेगा। तो ये हमारा Astable Multivibrator का पूरा पिक्चर है।